नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 22 जनवरी सोमवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। ट्रांसफर के बाद भी कुर्सी का मोह नहीं छोड़ना राजस्थान के 15 आरएएस अधिकारियों को भारी पड़ सकता है। कार्मिक विभाग ने ऐसे 11 आरएएस अधिकारियों को कारण बताओ नोटिस जारी किया है। वहीं चार आरएएस अधिकारियों को मेडिकल बोर्ड के सामने पेश होने के लिए कहा है। 11 आरएएस अधिकारी वो हैं जिन्होंने ट्रांसफर के बाद नई जगह पर ज्वाइन नहीं किया। वहीं चार आरएएस अधिकारी वो हैं जिन्होंने कारण बताओ नोटिस में नई जगह ज्वाइन नहीं करने का कारण खुद की बीमारी को बताया। ऐसे में अधिकारियों को अब मेडिकल बोर्ड के समक्ष पेश होने के लिए कहा गया है। एसओजी एटीएस ने रविवार राजस्थान कर्मचारी चयन आयोग द्वारा आयोजित सूचना सहायक सीधी भर्ती में अभ्यर्थी की जगह बैठे एक डमी कैंडिडेट को गिरफ्तार किया है। एडीजी एसओजी वीके सिंह ने बताया कि आज राजस्थान कर्मचारी चयन आयोग द्वारा सूचना सहायक की परीक्षा आयोजित करवाई गई थी। इस परीक्षा का सफलतापूर्वक आयोजन करवाने के लिए डीआईजी योगेश यादव के सुपरविजन में कई टीमों का गठन किया गया। इसके चलते सेंटर पर नजर रखी गई। एडीजे एसओजी वीके सिंह ने बताया कि इसी दौरान एसआईटी की ओर से जारी किए गए हेल्पलाइन नंबर पर सूचना मिली। सूचना के आधार पर एसआईटी की टीम और जयपुर कमिश्नरेट की टीम नवनिर्माण बाल निकेतन सेकेंडरी स्कूल हाथोज कालवाड़ा रोड पर पुलिस ने रेड कर एक डमी कैंडिडेट प्रेम सिंह पुत्र कृष्णा राम बिश्नोई को गिरफ्तार किया, जो बाड़मेर जिले के धूरी मन्ना का रहने वाला है। आरोपी विजय कुमार मीणा की तलाश में पुलिस टीमें गठित की गई हैं। ram mandir की प्राण प्रतिष्ठा से पहले रविवार को राजस्थान के सीएम bhajanlalsharma ने कहा कि congress कहते थे कि भाजपा वाले कहते हैं कि रामलला हम लाएंगे, मंदिर वही बनाएंगे, लेकिन वो तारीख नहीं बताते हैं। आप लोग देख लो, हमने तारीख भी घोषणा कर दी, आज रामलला विराजेंगे। सीएम ने कहा, बरसों से हम जिसके लिए संघर्ष करते आए हैं, हमारी कई पीढ़ियों ने इसके लिए संघर्ष किया है। करीब 500 साल से जो संघर्ष चला आ रहा था वो संघर्ष पूरा होने जा रहा है। बता दें कि सीएम bhajanlalsharma रविवार को बालोतरा में राष्ट्रीय राजमार्ग 112 पर दो लेन रेलवे ओवरब्रिज के लोकार्पण कार्यक्रम में वीसी से जुड़े थे। यहां उन्होंने अपना संबोधन दिया था। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा रविवार को आयोजित सूचना सहायक सीधी भर्ती परीक्षा 2023 में जयपुर में बावन फीसदी से अधिक अभ्यर्थियों ने परीक्षा दी। जयपुर शहर के एक केंद्रों पर प्रातः 10 बजे से दोपहर 1 बजे तक आयोजित हुई इस परीक्षा में बावन दशमलव नौ फीसदी से अधिक अभ्यर्थियों ने अपनी मेहनत एवं किस्मत को आजमाया। जयपुर में कुल पंजीकृत छियासठ हजार सात सौ पिछहत्तर अभ्यर्थियों में से पैंतीस हजार तीन सौ पच्चीस अभ्यर्थी परीक्षा में उपस्थित रहे। वहीं इकतीस हजार चार सौ पचास अभ्यर्थी परीक्षा में अनुपस्थित पाए गए। वहीं कड़ी सुरक्षा एवं सतर्कता के चलते जयपुर के कालवाड़ा रोड स्थित एक परीक्षा केंद्र पर परीक्षा शुरू होने से पहले ही एक डमी कैंडिडेट को पकड़ लिया गया एवं आरोपी को पुलिस के हवाले कर दिया गया।
राजस्थान के उप मुख्यमंत्री prem chand bairwa ने कहा है कि congress ने राजस्थान को पीछे धकेला, महिला दलित अत्याचार में देश में नंबर वन रहा राजस्थान, लेकिन अब हमारी डबल इंजन की सरकार pm narendreamodi की सोच के अनुसार राजस्थान का विकास करेगी। डिप्टी सीएम बैरवा ने रविवार शाम को डिग्गी कस्बे के बैरवा समाज द्वारा नवनिर्मित ग्यारह दुकानों एवं मुख्य दरवाजे के उद्घाटन समारोह के बाद मीडिया से बातचीत में ये बात कही। उन्होंने कहा, पिछली सरकार में कुर्सी की लड़ाई करते करते हमारे पांच साल निकाल दिए और पीछे कर दिया। किसानों से कर्जा माफी का वादा करके निभाया नहीं। congress के आम चुनाव के मद्देनजर हरियाणा के लिए चौबीस चुनाव समिति, इक्यावन राजनीतिक समिति, घोषणा पत्र समिति तथा अनुशासन समिति का गठन किया है। congress महासचिव के सी वेणुगोपाल ने रविवार को यह जानकारी देते हुए बताया कि पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने समिति के सदस्यों के नाम को मंजूरी दी है और उन्हें तत्काल प्रभाव से अपना काम शुरू करने के लिए कहा है। पार्टी के वरिष्ठ नेता उदय भान के नेतृत्व में चौबीस सदस्यीय चुनाव समिति का गठन किया गया है, जबकि प्रदेश प्रभारी दीपक बावरिया को इक्यावन सदस्यीय राजनीतिक मामलों की समिति तथा गीता भुक्कल को सत्ताईस सदस्यीय घोषणा पत्र समिति का दायित्व सौंपा गया है। वरिष्ठ नेता भारत भूषण बत्रा को घोषणा पत्र समिति का संयोजक बनाया गया है। अनुशासन समिति का अध्यक्ष महेंद्र प्रताप को बनाया गया है। समिति में फूलचंद मुलाना और विधायक जगबीर मलिक सदस्य हैं। राजस्थान की उप मुख्यमंत्री दिया कुमारी ने नगर निगम जयपुर ग्रेटर द्वारा आयोजित राम भजन प्रतियोगिता में शिरकत की। इस अवसर पर श्रीमती दिया कुमारी ने कहा कि प्रभु के भजन सुनकर मन को शांति मिली। इस दौरान ऐसा प्रतीत हुआ कि प्रभु श्री राम हमारे आसपास ही कहीं हैं। यह एक अनोखी और सुखद अनुभूति थी। कार्यक्रम में जयपुर की विभिन्न शिक्षण संस्थाओं एवं कॉलेजों के विद्यार्थियों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। ज्योति विद्यापीठ महिला विश्वविद्यालय जयपुर में रविवार से वार्षिक खेलकूद सप्ताह की शानदार शुरुआत की गई, जिसके अंतर्गत आउटडोर और इंडोर खेल शामिल हैं। इस कार्यक्रम की मुख्य अतिथि और पूर्व अंतर्राष्ट्रीय बल्लेबाज मदन लाल शर्मा और विश्वविद्यालय के सलाहकार व सीईओ वेदांत गर्ग ने ओपनिंग सेरेमनी जलती हुई मशाल से किया। इसके साथ ही उन्हें मोमेंटो और शॉल देकर सम्मानित किया गया। विश्वविद्यालय के रजिस्ट्रार हेमा बाफिला ने सभी का स्वागत करते हुए सभी विशिष्ट मेहमान, शिक्षक और छात्राओं का स्वागत किया और आगामी दिनों में होने वाले खेलों के बारे में बताया। जयपुर एजुकेशन समिट दो हज़ार चौबीस के दूसरे दिन रविवार को स्टूडेंट्स और खास तौर पर पेरेंट्स के लिए एक विशेष सत्र सॉरी पापा आयोजित किया गया, जिसमें बच्चों के लक्ष्य को जानने और उन्हें प्रेरित करने पर जोर दिया गया। सत्र में लगातार बढ़ रहे विद्यार्थियों के आत्महत्या के मामले और ये घातक कदम उठाने से पहले लिखे लेटर को पढ़कर बच्चों के मन में चल रहे अंतर्द्वंद को सामने रखा गया।
इस विशेष सत्र में डॉक्टर शिव गौतम, रमनकांत शर्मा और सुनील नारनोलिया ने आधुनिक दौर को महत्वाकांक्षा और उम्मीदों का दौर बताते हुए कहा कि माता-पिता और बच्चों को अपने हिसाब से चलाना चाहते हैं और बच्चे हजारों की भीड़ में भी अपने आप को अकेला पाते हैं और अपनी व्यथा नहीं बता पाते। बच्चे माता-पिता और समाज का दबाव नहीं झेल पाते। भीड़ से पीछे रहने का डर ही उन्हें तनाव में रखता है और इसी नाकामी के डर से वे आत्महत्या कर लेते हैं। भाजपा किसान मोर्चा के प्रदेश कार्य समिति सदस्य राकेश नायक के नेतृत्व में सर्व हिंदू समाज और कार्यकर्ताओं ने कांग्रेस कार्यालय कोटा के बाहर सामूहिक हनुमान चालीसा का पाठ करके कांग्रेस कार्यालय के गेट पर भगवा ध्वज फहरा दिया। कार्यकर्ता रविवार दोपहर गुमानपुरा स्थित कांग्रेस कार्यालय पहुंचे और वहां बैठकर सामूहिक रूप से हनुमान चालीसा का पाठ किया। नायक ने बताया कि श्री राम का वनवास तो चौदह साल में पूरा हो गया था, पर आजादी के बाद भी कांग्रेस के कुशासन में रामलला ने सत्तर साल तंबूवास सहन किया। इस तंबूवास की अवधि में कांग्रेस ने भारत का विभाजन, चीन से पराजय, आपातकाल लगाकर लोकतंत्र की हत्या, कार सेवकों पर गोलियां चलवाना, श्री राम को काल्पनिक बताना, श्री ram mandir के विरोध में वकील खड़े करना आदि काम किए हैं। झालावाड़ के सीमेंट रोड पर वाहन खड़े करने पर ट्रैफिक पुलिस की ओर से सख्त कार्रवाई की जाएगी। रविवार को पहले दिन ट्रैफिक पुलिस की ओर से नियमों की अनदेखी करने पर करीब 12 टू व्हीलर के चालान काटे गए। गढ़ परिसर से मोटर गैराज चौराहे तक कोई भी टू व्हीलर वाहन बेवजह खड़ा नहीं करेगा। अगर नियमों की अनदेखी की गई तो उसके खिलाफ नियमानुसार चालान काटने की कार्रवाई की जाएगी। झालावाड़ ट्रैफिक पुलिस प्रभारी सब इंस्पेक्टर कृष्णवीर सिंह ने बताया कि ट्रैफिक पुलिस कर्मियों के साथ गढ़ दरवाजे से पूरे सीमेंट रोड पर यातायात व्यवस्थाओं को लेकर निरीक्षण किया है। जाट समाज का भरतपुर धौलपुर ओबीसी आरक्षण मांग को लेकर पांचवें दिन भी महापड़ाव जारी है। भरतपुर के जयचोली गांव में आरक्षण संघर्ष समिति के संयोजक नेम सिंह फौजदार ने कहा कि आज सोमवार को अगर पांच बजे तक वार्ता होती है तो ठीक, नहीं तो संघर्ष समिति जो तय करेगी वही होगा। उन्होंने कहा जब तक केंद्र से अधिसूचना जारी नहीं हो जाएगी तब तक महापड़ाव नहीं उठेगा। बाईस के बाद आंदोलन निश्चित रूप से होगा, बड़ा होगा और उग्र होगा। वहीं रविवार को ही महापड़ाव स्थल पर डी कुम्हेर विधायक शैलेश सिंह सरकार का संदेश लेकर पहुंचे थे। राजस्थान विधानसभा अध्यक्ष vasudev devnani ने अजमेर शहर में विकास कार्यों में कोताही पर अधिकारियों को चेतावनी दी कि मूलभूत सुविधाओं में लापरवाही बर्दाश्त नहीं होगी। अजमेर उत्तर विधायक श्री देवनानी ने रविवार को सर्किट हाउस में स्मार्ट सिटी, एडीए, आरएसआरडीसी और पीडब्ल्यूडी विभागों के अधिकारियों की बैठक ली। उन्होंने कहा कि स्मार्ट सिटी और सीवरेज योजना में घटिया और नियम विरुद्ध कामों की सक्षम स्तर से जांच कराई जाएगी। एलिवेटेड रोड के नीचे और दोनों तरफ सड़क सात दिन में नहीं सुधरी तो संबंधित के खिलाफ कार्रवाई भी होगी।
भीलवाड़ा के प्रताप नगर थाना प्रभारी महावीर प्रसाद मीणा के जयपुर में मुख्यमंत्री के सदर थाने के औचक निरीक्षण पर टिप्पणी से विवाद खड़ा हो गया है। सीआई ने थाने के ग्रुप में सीएम के खिलाफ विवादित टिप्पणी की। इससे भाजपा में उबाल आ गया है। भाजपा नेताओं ने निरीक्षक को निलंबित करने की पुलिस अधीक्षक से मांग की थी। मामले की गंभीरता को देखते हुए पुलिस अधीक्षक श्याम सिंह ने रविवार दोपहर सीआई को निलंबित कर दिया। दरअसल सीएम भजन लाल गत दिनों जयपुर के सदर थाने का औचक निरीक्षण करने गए थे। इस दौरान थाने के हाल देखे। वहां मौजूद पुलिस अधिकारी से मौजूदा स्टाफ के बारे में जानकारी ली थी। इसका सोशल मीडिया पर वीडियो भी वायरल हुआ। इसे लेकर भीलवाड़ा के प्रताप नगर थाना प्रभारी महावीर प्रसाद मीणा ने सीएम के दौरे को लेकर थाने के ग्रुप में अभद्र टिप्पणी की। टिप्पणी सोशल मीडिया पर वायरल हुई। शिक्षा नगरी कोटा के एक छात्र आर्यन ने मामूली लागत से किसानों की मदद के लिए रोबोट तैयार किया है। इस खास नवाचार के लिए 22 जनवरी को राष्ट्रपति उसे प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित करेंगी। देश भर के 19 बच्चों को इस पुरस्कार के लिए चुना गया है। आर्यन राजस्थान से अकेला छात्र है। एसआर पब्लिक स्कूल के छात्र आर्यन सिंह ने बताया कि पचास हजार में यह रोबोट एटीएल लैब में भौतिक विज्ञान के व्याख्याता ओपी सोनी के मार्गदर्शन में तैयार किया है। आर्यन के पिता जितेंद्र सिंह इंदिरा गांधी नगर में ई मित्र का संचालन करते हैं। आर्यन सिंह का नाम राष्ट्रीय बाल पुरस्कार में शामिल होने के बाद परिवार में हर्ष का माहौल है। फिलहाल खास खबरों में इतना ही। ताजा खबरों की जानकारी के लिए देखते रहिए SBT News.